यूं तो दुनिया में कदीम और कीमती चीज़ों की नीलामी होती रहती है। इसी तरह 121 साल पुराना चॉकलेट का डब्बा नीलामी के लिए तैयार है। इस चॉकलेट के डब्बे की खासियत ये है कि ये बिल्कुल महफूज शुदा डब्बा कैडबरी कंपनी ने 1902 में किंग एडवर्ड और मलका अलेक्जेंड्रा की ताज पोशी का जश्न मनाने के लिए तैयार किया था। चॉकलेट्स के डब्बे को 1902 में एक स्कूल में नौ साल मैरी एन ब्लैक मोर नामी तलबा को दिया गया था, लेकिन इसने चॉकलेट्स खाने के बजाय यादगार के तौर पर रखने का फैसला किया और ये इसके खानदान में नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती रही। और बिलाखिर मैरी एन की बहत्तर साल पोती जेन थॉम्पसन डर्बी में हैंसन नीलाम घर में इस डब्बे को ले आए। हैंसन नीलाम घर से ताल्लुक रखने वाली मोरवीन फेयरली के मुताबिक इस जमाने में ये एक दावत की तरह होता था। बच्चों को कभी चॉकलेट नहीं मिलती थी। जाहिर है कि इस जमाने में ये इस छोटी बच्ची के लिए इतना खास तोहफा था कि इसने सोचा कि वो इसे उठा कर रखे। फेयरली का मजीद कहना था कि तवक्का है कि कीमत 100 यूरो से 150 यूरो होगी, लेकिन कीमत ज्यादा भी हो सकती है। बाज़ औक़ात आपको कुछ बोली लगाने वाले ऐसे लोग मिल जाते हैं जो महज तारीखी पस मंज़र की वजह से कई शय की कीमत कई दुगनी बढ़ा देते हैं।